JANVARTA T V में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम कब बदलेगा बिहार। दोस्तों, कहते हैं कि किसी भी राज्य या पूरे देश की बागडोर दिल्ली से संभाली जाती है। किसी भी राज्य के भाग्य का विधाता वहां का वोटर होता है, यानी कि मतदाता। जब भी चुनाव आता है तो एक ही सवाल जहन में उभर कर सामने आता है। आज़ादी के सत्तर साल के बाद भी आज पूछा जाता है कि आखिर कब बदलेगा बिहार। तो राजकुमार जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है JANVARTA T V में, और आज हम बात करेंगे कि आखिरकार कब बदलेगा बिहार।
जी, सबसे पहले मैं आपको JANVARTA T V को धन्यवाद देता हूं कि इस मुद्दे पे मुझे याद किया। जी,
सबसे पहला सवाल, दो डिप्टी सीएम भी बनाए जा सकते हैं, यानी कि राजनीतिक लाभ उठाने के लिए कोई भी बदलाव किया जा सकता है। क्या मानते हैं आप इसका कि क्या लगता है आपको कि नीतीश की सरकार में कहीं ना कहीं कोई ऐसी दिक्कत आने वाली है जिसकी वजह से एक कदम उठाने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, आदरणीय NEETISH KUMAR जी जो हैं वो उनकी जन्म वहाँ से हुई। जेपी, जब आदरणीय जयप्रकाश नारायण जी का जो आंदोलन था, जेपी मूवमेंट, वहाँ से शुरुआत हुई और वो ऐसे व्यक्ति निकले कि बिहार को, बिहार वासियों को सपना दिखाया कि एक उन्नति, प्रगति और विकास के रास्ते बिहार को ले जाएंगे। लेकिन आज तक बिहार वही हाल है जो लालू राज में JUNGAL RAJ वन हुआ करता था, आज नीतीश राज में JUNGAL RAJ पार्ट टू चल रहा है। रही बात डिप्टी सीएम की, तो आदरणीय NEETISH KUMAR जी को अपने कार्यकर्ताओं पे, अपने जो नेता लोग हैं उन लोग पे विश्वास नहीं है, क्योंकि उन्होंने सेकेंड लाइन का, दूसरी पीढ़ी का नेता को तैयार ही नहीं किया, सेकेंड लाइन के लीडरशिप को लाया ही नहीं, जिसके कारण प्रशांत किशोर जैसे लोगों को गले लगाने पड़ रहे हैं। और रही बातें कि प्रशांत किशोर को जो डिप्टी सीएम चाहे आगे आने वाले समय में बागडोर सौंपना चाहते हैं, तो मुझे लगता है कि वो कहीं न कहीं अपने आप को ये आत्मसमर्पण, मतलब कि अपने आप को राजनीतिक हत्या करना चाह रहे हैं वो, और बिहार वासियों को अनाथ छोड़ करके भागना चाह रहे हैं। इसलिए जो वायदे किए थे नीतीश जी, आपको उस वायदे को निभाना पड़ेगा, नहीं तो बिहार की जनता आपको माफ नहीं करेगी। बिहार में आज दो डिप्टी सीएम नहीं, अगर आप अपने आप को ये समझ चुके हैं कि क्या कहते हैं हम फेलुअर हो चुके हैं, तो आज बिहार को दो डिप्टी सीएम नहीं, चार डिप्टी, चार बिहार के मुख्यमंत्री की आवश्यकता है। आप मुख्यमंत्री बनाओ चार, आप छोड़ो सीट, ये पूर्वी मुख्यमंत्री बना दो, पश्चिमी बिहार का मुख्यमंत्री बना दो, उत्तरी बिहार का मुख्यमंत्री बना दो। ये स्थिति भयावह स्थिति बन चुकी है।
जी राजकुमार जी, जैसा कि अभी आपने बताया कि डिप्टी सीएम दो बना दें या कुछ भी कर लें। यानी कि इससे लगता है कि कहीं ना कहीं NEETISH KUMAR जी का जो व्यवस्था जो उन्होंने बनाया था जाति आधार पर, जो एक समाज से निकल करके, एक आंदोलन से निकल के बिहार की सत्ता में आए थे और जो दलित राजनीति की बात करने लगे थे, जिसकी वजह से उनको सरकार में एक स्थान मिला, उनकी पार्टी निकल करके आई। लालू यादव की पार्टी के बाद भी इनका जो है एक अलग वजूद खड़ा हुआ, लेकिन बाद में लालू यादव के साथ भी इनका समझौता टूट गया। तो क्या लगता है कि अब दलित का जो वोट बैंक है, अब बिहार में दलित किसके साथ होगा, अपना मसीहा किसको मानेगा?
देखिए, आदरणीय NEETISH KUMAR जी की जो छवि रही वो छवि कास्ट कास्टवादी राजनीति का और जातिवादी राजनीति का छवि नहीं रहा। मुझे जहां तक लगता है कि NEETISH KUMAR जो विकास का ढोल और दलित की झूठी ढोल वो पीट रहे हैं, आपको मैं बता, बता देना चाहता हूं कि बिहार में ही खगड़िया एक जिला है, वहां खगड़िया जिले में एक गांव है, छोटी सी गांव बकिया गांव, वहां की आबादी है दस हजार। अभी तक वहां पे मूलभूत अधिकार नहीं पहुंच पाए हैं, ना वहां पे सड़क है, ना कोई स्वास्थ्य केंद्र है। वहां के आदमी लोग बीमार पड़ जाते हैं तो पटना जैसे एम्स में आना आना पड़ता है, दिल्ली एम्स में आना पड़ता है। अभी विकास है कहाँ? रही बात दलित राजनीति की, तो दलित राजनीति की NEETISH KUMAR ने संवैधानिक हत्या करने का काम किया है। दलित को अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों को दलित महादलित में उन्होंने बांटा अपने शासनकाल में, और संवैधानिक अधिकार जो था अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को उसको आ, ये डैमेज करने का काम किया, ना ही कि आ, उदार दिल बन करके आ, जो अनुसूचित जाति और जनजाति के लोग थे उनको विकास के रास्ते, शिक्षा के रास्ते, इवन कि जो बिहार के अनुसूचित जाति और जनजाति के छात्र लोग थे उनके स्कॉलरशिप घोटाला हुआ, और वो, वो क्या कहते हैं बच्चे, आज बहुत सारे बच्चे हैं जो कि Karnataka, Bombay, Maharashtra engineering college, medical college, Uttar Pradesh medical college, Karnataka medical college, engineering college, इन सबों में बच्चे लोगों की डिग्री रुकी पड़ी है, स्कॉलरशिप। रही बात आज जातीय राजनीति है, तो एक तरफ रामविलास पासवान जो दलित नेता थे वो, वो आज स्वर्णों के नेता बन चुके हैं, और NEETISH KUMAR अनुसूचित जाति या जनजाति के नेता अपने आप को मान रहे हैं। ये दुर्भाग्य है बिहार के लिए।
जी राजकुमार जी, एक बहुत अच्छी बात आपने बताई, लेकिन अगर बात करें हम बिहार के बुनियादी ज़रूरतों की, बुनियादी सुविधाओं की, जहां बीजेपी के समर्थन से केंद्र में सरकार होने के बावजूद भी अगर वहां पे बनता है, तो क्या लगता है कि वहां पर जो बुनियादी ज़रूरत नहीं पूरी हो पाई और फिर से जो है एक विघटन हुआ, वहां राजनीतिक विघटन बहुत बड़ा दिखाई दिया, तो अब क्या लगता है कि बिहार में जो व्यवस्था है, दूसरी सरकार बनते अभी चुनाव आने वाला है, चुनाव के अंदर में गठबंधन की बात हो रही है, महागठबंधन की बात हो रही है, तो TEJASWI YADAV की जो भूमिका है वो क्या है आज के परिवेश में?
देखिए, TEJASWI YADAV की जो भूमिका है वो इतना ही है कि वो लालू प्रसाद यादव का पुत्र हैं, उनकी कोई न सामाजिक न राजनीतिक योगदान कुछ भी नहीं है। वो चम्मच, चांदी के चम्मच लेकर के पैदा लिए और वो राघोपुर से विधायक बन गए अपने पिता के कारण। उनका कोई सामाजिक सरोकार नहीं है। जेपी आंदोलन जैसे वो जेपी आंदोलन जैसे कोई आंदोलन से पैदाश नहीं है। ये इंजीनियर राजकुमार पासवान का कम से कम अन्ना आंदोलन से पैदाश हुआ, जन्म हुआ। लेकिन दुर्भाग्य है इस देश का कि तेजस्वी जैसे नेता को गले लोग लगाते हैं। रही बात बिहार को, अगर बिहार तेजस्वी के नेतृत्व में आया तो मुझे लगता है कि जो लालू यादव का JUNGAL RAJ पार्ट वन था वो भयावह JUNGAL RAJ के रूप में बदल जाएगा। ये TEJASWI YADAV विकास के रास्ते नहीं, वही गंदी राजनीति है। क्योंकि आज ब्राह्मणवादी व्यवस्था आरजेडी में चरम सीमा पे है, क्योंकि अभी अभी जेएनयू चुनाव से पहले यही कॉन्स्टिट्यूशन क्लब विजय चौक से बगल में है, वहां पे जो सामाजिक न्याय के बच्चे थे, जो बड़े बड़े प्रबुद्ध व्यक्ति थे, जो अपनी बातों को मजबूती से रख सकते थे, उन लोगों को बोलने नहीं दिया गया। और वहीं पे एक नारा भी लगा आरजेडी में, आप समझ सकते हैं कि तिलक तराजू और तलवार इनको मारो जूते चार, उस मंच पे TEJASWI YADAV भी थे। तो ये किस ओर बिहार को ले जाना चाहते हैं? ये चीज तो तिलक तराजू और तलवार इनको मारो जूते चार, ये तो होना ही नहीं चाहिए था। क्योंकि हम बात करते हैं हंड्रेड परसेंट का, हम पचासी परसेंट की या पंद्रह परसेंट की राजनीति नहीं करती है। तो TEJASWI YADAV किस ओर जा रहे हैं, किस धारा में कैसी राजनीति करना चाहते हैं? क्या पुराने आरजेडी को देख रहे हैं वैसा ही राजनीति करना चाहते हैं या नई राजनीति को बिहार में परचम लहराया जा सकता है?
जी राजकुमार जी, जैसा कि उत्तर प्रदेश की बात करें या बिहार की बात करें, ये दोनों राज्य अपने आप में जातीय के धुरी पर टिकी हुई है। इसकी जो राजनीति है मुख्य तौर से कहें कि जाति के धुरी पर है। तो बिहार का जो भविष्य है, जो सवाल हमारा है, जो हमारा कार्यक्रम है कि आखिरकार कब बदलेगा बिहार, इतना बड़ा बिहार, भौतिक संपदा की बात करें, संस्कृति की बात करें, अध्यात्म की बात करें, जहां पर भरा हुआ है,
जी जी।
गुण और गुणवत्ता की बात करें, वहाँ की मतलब प्रतिभा की बात करें, प्रतिभाओं से का धनी है बिहार, लेकिन उसके बावजूद भी राजनीति की धुरी पर जो राजनीति हो रही है उससे आखिरकार कब बदलेगा बिहार? अगर ये राजनीतिज्ञ लोग इसी तरह की अगर अपनी भूमिका निभाते रहेंगे तो आखिरकार बिहार को बदलने के लिए आप जैसे लोग जो कदम रखे हैं तो क्या कुछ करेंगे?
देखिए आदरणीय, आपकी जो ये टॉपिक है कब बदलेगा बिहार, इस संदर्भ में मुझे आदरणीय आ, दिनकर साहब की कविता याद आती है, जब वो राज्यसभा मनोनीत होकर के आ, आए तो वहाँ पे देखा उन्होंने उस जमाने में जब उन्होंने ये कविता लिखी कि दिल्ली चकाचौंध भरा विलासपूर्ण जीवन और गांव की बदहाली। आज लोग गांव से जीत करके शहर की ओर आते हैं, लेकिन अपने गांव की जो संस्कृति सभ्यता है और उसको विकास उन्नति प्रगति की ओर ले जाना है, वो कहीं ना कहीं भूल जाते हैं और अपने हास्य विलास और सात पीढ़ी का आ, ये आ, अच्छे अच्छे आ, जो भौतिक संसाधन में, में लिप्त हो जाते हैं।
भौतिक संसाधनों की बात बात करें।
रही बातें कि कब बदलेगा बिहार, बिहार को आज एक स्टेट्समैन की जरूरत है। आज तक बिहार में स्टेट्समैन पैदा नहीं हुआ और ऐसे लोग राजनीति कर रहे हैं जो घिसे पीटे हुए लोग, वही जातिवाद में सिमट करके, और वहाँ की भी जनता को जातिवाद से ऊपर उठ करके और बिहार की उन्नति प्रगति को और विकास का रास्ता देखना पड़ेगा। आज मैं दिल्ली से बिहार जाता हूँ तो पटना राजधानी को मैं जहाँ तक देखता हूँ मुझे रोना आ जाता है। आदरणीय NEETISH KUMAR जी जो विकास का ढोल पीटते हैं और कहते कि एक सुंदर बिहार सुंदर पटना तक नहीं बना पाए, बिहार की कल्पना छोड़िए। आज जितने भी बिहार के जिले, अड़तीसों जिले का जो विकास का फंड है, वो फंड, सारा फंड को खींच करके NEETISH KUMAR नालंदा में ले जा रहे हैं। लेकिन वो नालंदा विश्वविद्यालय जो पूरे विश्व को पहचान दिया, बिहार का पहचान दिया, उस नालंदा विश्वविद्यालय को आदरणीय NEETISH KUMAR जी वहां खड़ा होकर कभी कल्पना नहीं किया कि ये विश्वविद्यालय उस समय कैसा था और वैसा विश्वविद्यालय मैं बना दूं। पांच साल में नहीं भी तो छह पीढ़ियों की हत्या हो जाती है। ये कैसा बिहार बनाना चाहते हैं NEETISH KUMAR जी? अब ऐसा नहीं होगा। ये कब बदलेगा बिहार, अब ज्यादा दिन नहीं है। आने वाले बीस में, बीस के बाद जो उन्नति प्रगति और जो भी सरकारें आएंगी वो जरूर बिहार को एक सही दिशा में ले जाएंगे।